हेलो बच्चों, वेरी गुड इवनिंग। क्या हाल चाल, कैसे हैं आप सब लोग मेरे प्यारे बच्चों? आप सब लोगों का आपका ये बड़ा भाई Sunil Yadav आप सब लोगों को Sunil Yadav chemistry पर एक बार फिर से बहुत बहुत welcome करता है, स्वागत करता है। आ जाओ जल्दी से शानदार तरीके से इस अमेजिंग सेशन के अंदर जल्दी से कर लो कनेक्ट, क्योंकि Chemistry की अगर बारीकियां जानना चाहते हो, अगर Chemistry को फील करना चाहते हो तो भैया जल्दी से सेशन को ज्वाइन कर लीजिएगा। Chemistry को एकदम जीरो से हीरो तक पढ़ेंगे, जीरो से हीरो लेवल तक पढ़ने वाले हैं, बिल्कुल एकदम जबरदस्त तरीके से, पूरे जोश के साथ, जुनून के साथ और क्वेश्चंस के साथ में। रेडी हो आप सब लोग? अगर रेडी हो तो एक बार जल्दी से थम्स अप कर दो भाई, है ना। चैट सेक्शन में मुझे हार्ट दिखना चाहिए, हार्ट हार्ट ऐसे जाते हुए, ऐसे जाते हुए हार्ट नजर आने चाहिए। जल्दी से सेशन को एक बार अपने दोस्तों को, मित्रों को, सगे संबंधियों को, भाई बंधुओं को, रिश्तेदारों को सब जगह कर दो शेयर, ताकि जो भी बच्चा Chemistry को फील करना चाहता है, वास्तव में Chemistry को फील करना चाहता है और free of cost, free of cost feel करना चाहता है, F F free of cost feel करना चाहता है, तो बच्चे सब लोग आ जाओ, जल्दी से बुला लो अपने दोस्तों को। सेशन को एक बार लाइक कर दो ना भैया, लाइक वाइक कर देना, दिख, दिखना चाहिए, है ना। लाइक करने से देखो आपका कुछ जाता नहीं है, लेकिन अपने को बड़ा मोटिवेशन मिल जाता है। Mole Concept हमने कल शुरू किया था, उसी Mole Concept को आज आगे बढ़ाने वाले चर्चा को। बहुत ही अमेजिंग लेक्चर होगा, आप लोग दिल थाम करके बैठेंगे। कल हमने एसआई यूनिट्स के बारे में बातें की, फिर कुछ कन्वर्जन्स मैं सिखा करके गया था आपको लास्ट में। आज भी कुछ बेहतरीन सी बातें करने वाले हैं, मजा आने वाला है, बहुत अमेजिंग लेक्चर है, है ना। तो बिल्कुल शुरू करते हैं अब हमने लेक्चर को। सबसे पहले आज हम लोग पढ़ेंगे, आज के सेशन के अंदर सबसे पहले हम लोग पढ़ेंगे भैया एक्यूरेसी क्या होता है और प्रिसीजन क्या होता है, ठीक है। एक्यूरेसी क्या होता है और प्रिसीजन क्या होता है। और अगर आप लोगों को Chemistry का पहले से कुछ एक्सपीरियंस है, पढ़ा है, नहीं पढ़ा है, जो भी है, ठीक है, आप लोग इतना तो समझ समझते होंगे, या कहीं ना कहीं आपने सुन लिया होगा या जाना होगा या कहीं ना कहीं पढ़ा हुआ देखा हो, पढ़ लिया होगा, लिखा हुआ, ठीक है, कि भैया इलेवेंथ की जो Chemistry है ना वो ट्वेल्थ वाली से भी ज्यादा इंपॉर्टेंट होती है। ये बात आप मानते हो या नहीं मानते हो? ये बात आप लोगों को पता है कि नहीं पता है कि क्लास इलेवेंथ की Chemistry ट्वेल्थ की Chemistry से भी ज्यादा इंपॉर्टेंट होती है? क्यों? क्योंकि इलेवेंथ में वो बेसिक कॉन्सेप्ट्स सिखाए जाते हैं क्लास इलेवेंथ की Chemistry में, जो क्लास ट्वेल्थ की Chemistry में जाकर के यूज होंगे। तो अगर इलेवेंथ वाले कॉन्सेप्ट्स नहीं आए तो भैया ट्वेल्थ में तो रायता फैलेगा ही फैलेगा, रायता फैल जाएगा बुरी तरीके से। समझ रहे हो मेरी बात को? ये बात तो आप सब लोग समझ चुके होंगे, जानते होंगे और समझते भी होंगे अच्छे तरीके से। अब देखो एक्यूरेसी क्या होता है, प्रिसीजन क्या होता है। भैया आपकी मम्मी ने बोला आप लोगों को आपकी मम्मी ने बोला आपको बेटा पांच केजी काजू कतली लेकर के आजा, है ना, काजू कतली लेकर के आजा। सर रोज काजू कतली की बात मत किया करो सर, है ना, फिर मन मतलब पढ़ाई में मन नहीं लगता, फिर काजू कतली के सपने आने लगते हैं। कोई बात नहीं भैया, देखो हमें तो है ना एग्जाम्पल लेने का मतलब है तो हम तो भैया लेंगे। अब तुम्हारा, तुम लोग काजू कतली पे जाकर के पढ़ाई से ज्यादा काजू कतली फोकस कर रहे हो तो क्या करें भाई हम तुम्हारा, है ना। मैंने कल बताया था ऐसा एग्जाम्पल लेकर के कि भैया ये नंबर है, ये यूनिट है और ये सब्सटेंस है कोई जो भी, ठीक है। अब देखना ध्यान से समझना बेटा, आपको बोला आप कौन है, ये रहे आप, है ना, आप कौन है, ये रहे इधर, ये खड़े, ये ये लल्लू राम ये खड़े इधर, है ना, रामलाल मेरे, ये गए दुकान पर और बोले कि भैया पांच किलो क्या दे दे, पांच किलोग्राम दे दे, क्या, काजू कतली। पैसे वैसे दे दिए सब, है ना। अब देखिएगा पांच किलोग्राम, हाँ बिल्कुल जीबा है, जब तुम सब लोगों का सिलेक्शन हो जाएगा तो फिर तो पचास किलो हो जाएगा ये नंबर, अभी तो पांच किलो की बात हो रही है, हैं। अब देखो बेटा क्या हुआ, कहानी में ट्विस्ट क्या आया, पांच किलोग्राम काजू कतली मंगवाई तो हम लोग पहुंचे दुकान पर। <coughs> हम लोग भागते भागते कहां पर पहुंचे, शॉप पर पहुंचे। ध्यान से समझ लेना, बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है, बहुत मजेदार कॉन्सेप्ट भी है, ठीक है। चलिए बेटा अब देखो बेटा, दुकान पर पहुंचे तो दुकान पर ए, बी और सी नाम के तीन बंदे थे जो वहां पर वर्कर काम कर रहे थे, ठीक है। अरे मेरे लाल, मेरे पीले, हरे, नीले, गुलाबी, ध्यान से सुन लेना। आप दुकान पे पहुंचे तो ए बी सी नाम के तीन लोग थे वहां पर जो वर्कर थे, काम करते थे दुकान पर, ठीक है, दुकान पर काम करते थे, उस हलवाई की दुकान पर, उस रेस्टोरेंट पर, उस, उस स्वीट शॉप पर काम कर रहे थे। अब भाई क्या हुआ, एक ने मेजर किया, एक ने मेजर किया, पहली बार मेजर किया, दूसरी बार मेजर किया और तीसरी बार मेजर किया। पहली बार में इस भाई साहब ने मेजर कर दिया 4.4, दूसरी बार में इसने मेजर कर दिया 4.5 और तीसरी बार में मेजर कर दिया 4.6। दुकान वाला बोला भैया तूने पैसे पांच किलो के ले लिए और तूने मेजर इतना कर दिया, मतलब इतना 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 ज्यादा नुकसान सामने वाले का, कस्टमर का, इतना खाएगा तू, हैं, इतना खा जाएगा क्या? फिर भैया दूसरे वाले से मेजर कराया, दूसरे वाले को बोला भैया तू आ जा, तुम तुम मेजर करके बताओ जरा कितना, कैसे करोगे मेजर। दूसरे वाले ने बेचारे ने क्या किया, four point nine, four point nine measure किया बेटा, 4.9 मेजर किया। दूसरे ने एक बार फिर सेकंड टाइम मेजर जब किया तो 5.0 मेजर कर दिया और तीसरी बार में 5.1 मेजर कर दिया बेटा, 5.1 मेजर कर दिया मेरे बेटा। ध्यान से समझना मेरी बात को। तीसरे बंदे से फिर मेजर कराया, दुकान वाला बोला भैया विश्वास नहीं हो रहा, आप तीसरे से मेजर करा के देखेंगे, कहीं ज्यादा तो नहीं चले जाए, कहीं पांच किलो के बदले साढ़े पांच किलो चली गई तो फिर दुकान का नुकसान हो जाएगा। तो भैया उसने तीसरे बंदे को बोला भाई तू मेजर करके दिखा, जो उसका ज्यादा विश्वसनीय था उससे और बोला। उसने पता क्या किया, एक बार मेजर कर दिया 4.6, ठीक है, दूसरी बार मेजर कर दिया 5.3, तीसरी बार मेजर कर दिया भाई साहब ने 5.7। फिर बोला अरे ढोलक राम तुम तो सबसे ही बेकार निकले, तुमने तो सबसे खतरनाक मेजरमेंट कर दिया। तीन लोगों से मेजरमेंट कराया, तीन लोगों से मेजरमेंट कराया, कितने किलो चीनी, कितने किलो काजू कतली लेने गए थे? 5 किलो, है ना, 5 किलो काजू कतली लेने गए थे। और भैया हुआ क्या, देखो जरा ये वैल्यूज 4.5, 4.4, 4.5, 4.6, क्या ये एग्जैक्ट वैल्यूज है क्या? ये एग्जैक्ट वैल्यू के करीब भी है क्या? ये नहीं है ना ही तो ये एग्जैक्ट वैल्यू के करीब है, एग्जैक्ट वैल्यू के करीब तो ये नहीं है। आधा किलो को, आधा किलो का टाका आ रहा है भैया, टाका मतलब कमी आ रही है, इसका मतलब, इसका मतलब ये एग्जैक्ट वैल्यू के तो करीब नहीं है, लेकिन आपस में तो बड़ा करीब करीब है ना ये, आपस में तो करीब वैल्यूज है ना, आपस में तो बड़ी नजदीक वैल्यूज हैं, इसीलिए इनको प्रिसाइज वैल्यूज कहते हैं बेटा। जो वैल्यूज एग्जैक्ट वैल्यू के तो करीब नहीं होंगी लेकिन आपस में बहुत करीब करीब होंगी, वो प्रिसाइज वैल्यू होती हैं, वो प्रिसाइज वैल्यू होती है। अब ये देखो बेटा, अरे मेरे प्यारे लाल पीले हरे नीले गुलाबियों, ये आपस में भी बड़ी करीब करीब नजर आ रही हैं और ये एग्जैक्ट वैल्यू के भी बहुत करीब हैं, एग्जैक्ट वैल्यू के भी बहुत करीब है और आपस में भी करीब करीब है। ये both, both precise, both precise and accurate values, accurate values, ये प्रिसाइज भी होती है और एक्यूरेट वैल्यूज भी होती है बेटा। ये प्रिसाइज वैल्यूज भी हैं और ये एक्यूरेट वैल्यूज भी हैं। लेकिन ये भाई साहब कैसी है ये बता दो जरा। सी, सी बंदे ने जो मेजरमेंट किया वो कैसा है बताओ, आप लोग बताओ। अब बताओ जरा थर्ड वाले ने जो मेजरमेंट किया ये कैसा मेजरमेंट है। आपके कमेंट मुझे दिखने चाहिए, फटाफट से जल्दी से बोलो। गला बहुत ज्यादा खराब है यार, है ना। ये एसी आजकल ना, आजकल एसी ना चलाओ तो मतलब गर्मी, और एसी चला लो तो भैया मतलब सुबह उठो तो गला ट्रैफिक जैम की तरह जाम हुआ मिलता है। ऐसा मौसम चल रहा है आजकल भैया, खतरनाक वाला। अगर तुम लोगों ने आंसर दे दिया इसका, अगर तुम लोगों ने इसका आंसर दे दिया तो एक शानदार शायरी सुना दूंगा फिर, एक शानदार शायरी हो जाएगी फिर, है ना, मजेदार। आंसर नहीं दे पा रहे हो तुम लोग, आंसर नहीं दे पा रहे हो। कुछ बच्चे तो ऐसे हैं जो अभी रिसेंटली मैंने पढ़ाया था इनको कुछ समय पहले। बताओ जल्दी से, फटाफट से बता दो। हैं देखो 4.6, 5.3 आपस में करीब करीब नहीं है, 5.3, 5.7 आपस में करीब करीब नहीं है, और साथ ही ये एग्जैक्ट वैल्यू के भी करीब नहीं है, एग्जैक्ट वैल्यू के भी करीब नहीं है और आपस में भी करीब नहीं है बेटा। इसका मतलब नाइदर, नाइदर precise, precise nor accurate values, nor accurate values. ना ही तो ये प्रिसाइज है, ना ही ये एक्यूरेट वैल्यूज है बेटा, ना ही तो ये प्रिसाइज है, ना इधर एक्यूरेट नॉर प्रिसाइज है। समझ गए? बोलो चमका कि नहीं चमका? एकदम चमका तो लिख दो सब लोग हैशटैग चमका, शानदार तरीके से हैशटैग चमका और जल्दी से, ठीक है, बोलो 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 बोलो, शानदार है, शानदार शानदार, बहुत बढ़िया। चलिए बेटा आ जाओ, अब नेक्स्ट पेज पर आ जाओ। नेक्स्ट पेज पर अब हम बात करेंगे किसके बारे में, सिग्निफिकेंट फिगर्स के बारे में। सिग्निफिकेंट फिगर्स, सिग्निफिकेंट फिगर्स क्या चीज होती है भैया, ये ये क्या बीमारी है सिग्निफिकेंट फिगर्स, इसको किसको कहते हैं सिग्निफिकेंट फिगर? सिग्निफिकेंट फिगर क्या चीज होती है? देखो एक डिजिट है, ठीक है, एक कोई नंबर है, कोई डिजिट है, ठीक है, मुझे लगा इसका कोई डिफरेंट नेम होगा। ओके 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 सुनीति, ऐसा मत करो यार, वैसे मतलब ज्यादा एक्टिव मत रहो, लेकिन जवाब तो देते रहो ना, थोड़ा सा माहौल बना रहना चाहिए, इंटरैक्टिव क्लास लगनी चाहिए कि हाँ इंटरैक्टिव क्लास चल रही है। अब देखिएगा, सिग्निफिकेंस का मतलब होता है हमारे वास्तविक जीवन में जिस चीज का मतलब हो। सिग्निफिकेंस का मतलब हमारे वास्तविक जीवन में उसका क्या मतलब है। सिग्निफिकेंट फिगर, सिग्निफिकेंट फिगर मतलब कोई भी नंबर दिया गया है उसमें हमारे वास्तविक जीवन में मतलब रखने वाले कितने डिजिट हैं, कितने फिगर हैं, that is defined as significant figure. उसी को सिग्निफिकेंट फिगर कहते हैं बेटा, ठीक है। टोटल नंबर ऑफ डिजिट्स किसी भी नंबर के अंदर टोटल नंबर ऑफ डिजिट्स कितने हैं, इंक्लूडिंग जो लास्ट में एक अनसर्टेन डिजिट होता है ना, उसको भी इंक्लूड करके टोटल डिजिट्स कितने आ रहे हैं, that is defined as significant figures, that is defined as significant figures. यानी कि the total number of, the total number of digits in a number including the last, including the last, including the last digit whose value is uncertain, is uncertain. Last digit की जो वैल्यू होती है क्या होती है, अनसर्टेन होती है। उस लास्ट डिजिट को भी इंक्लूड करने पर कितने नंबर्स हमारे किसी डिजिट के अंदर आ रहे हैं, that is defined as, that is defined as क्या, सिग्निफिकेंट फिगर्स। अगर मजा आ रहा है, अगर आनंद ले पा रहे हो, अगर फील कर पा रहे हो Chemistry को, तो भैया सेशन को एक बार लाइक और शेयर करना तो देखो बनता है कि नहीं बनता है, बोलो बनता है कि नहीं बनता है। लेकिन कंजूसी देखो कितने कर रहे हैं, है ना, जितने लोग लाइव दिख रहे हैं उतने भी मुझे लाइक नहीं नजर आ रहे हैं। ये, इसे कहते हैं कंजूसी यार, है? This is the extent of कंजूसी।
ये गलत बात है यार, ये बड़ी गलत बात लगती है मुझे, मतलब ये कंजूसी वाली चीजें पता नहीं तुमने कहाँ से सीख ली है यार, हैं? अरे दिल खोल के लाइक और शेयर कर दिया करो यार। मैंने बोल दिया कि तुम्हारे एक भी बच्चे के 180 से कम नंबर नहीं आने दूंगा, एक भी बच्चे के पूरे जोश के साथ, जुनून के साथ एक एक चीजें chemistry की बारीकी मिलेगी आपको यहाँ पर, ठीक है, एकदम शानदार तरीके से। The total number of digits in a number including the last digit whose value is uncertain is known as significant figures. अच्छा भैया, बहुत बात बढ़िया बात है, लेकिन सिग्निफिकेंट फिगर की कहानी यहीं खत्म नहीं होती है। बात आती है rules for determining, for determining the number of significant figures. Significant figures को निकालने के कुछ रूल्स होते हैं, कुछ नियम कायदे कानून होते हैं, उनके बारे में जरा बात करनी पड़ेगी हमें। वहां से हमें समझ में आएगा कि सिग्निफिकेंट फिगर कैसे निकलता है या क्या होता है, सिग्निफिकेंट कैसे निकाले सिग्निफिकेंट फिगर को, ठीक है। तो देखिएगा जरा, समझिएगा ध्यान से, ठीक है। डन हो गया, ठीक है। भूल गए थे, वाह भाई, तुम लोग भूल जाते हो यार, क्या करें यार। देखो सबसे पहला रूल क्या कहता है, सबसे पहला रूल कहता है हमें क्या, जितने भी नॉन जीरो नंबर्स होंगे, नॉन जीरो डिजिट्स होंगी, वो सब सिग्निफिकेंट होती है। नॉन जीरो डिजिट में 1 2 3 4 5 6 7 8 9, 9 तक के जितने भी नंबर्स है वो सारे के सारे, ठीक है, सिग्निफिकेंट फिगर्स होते हैं। उन्हीं को हम लोग कहते हैं क्या, सिग्निफिकेंट फिगर्स। मेरे बच्चे उसी को क्या कहते हैं, सिग्निफिकेंट फिगर्स कहते हैं बेटा। सबसे पहले क्या लिख दें, all the non-zero digits, non-zero digits are significant, are significant, significant. जैसे कि एग्जाम्पल लिख दिया 385 सेंटीमीटर, 385 सेंटीमीटर, सपोज that कुछ ऐसा लिख दिया हमने 385 सेंटीमीटर। इस 385 सेंटीमीटर में कितने सिग्निफिकेंट फिगर है, 3 सिग्निफिकेंट फिगर है। 3 सिग्निफिकेंट फिगर्स इसके अंदर क्या होंगे, प्रेजेंट होंगे। जितने भी नंबर है सारे के सारे क्या है, नॉन जीरो है। नॉन जीरो नंबर जितने भी होंगे सारे सिग्निफिकेंट काउंट किए जाते हैं। सेकंड अगर लिख दूं, सेकंड अगर लिख दूं zeros between, zeros between two non zero digits, non zero digits are significant, significant. अगर जीरो कभी लिखा है, आप बोलोगे सर जीरो, जीरो सिग्निफिकेंट होगा कि नहीं होगा? हाँ, जीरो अगर दो नॉन जीरो डिजिट के बीच में लिखा है तो सिग्निफिकेंट हो जाएगा। जैसे अगर एग्जाम्पल के तौर पर लिख दूं मैं 4005 किलोमीटर मैंने छाप दिया, आपसे पूछे कितने सिग्निफिकेंट फिगर, तो कितने बताओगे बेटा, जल्दी बताओ कितने सिग्निफिकेंट फिगर आप बताओगे इसके अंदर? दो बताओगे, तीन बताओगे, चार बताओगे या कुछ नहीं बताओगे? हैं, जल्दी बता दो फटाफट से।
फटाफट से बोल दो मेरे बच्चे, शानदार तरीके से बोल दो। ऐसे अमेजिंग लेक्चर्स के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना बेटा, नहीं किया है तो, है ना। मजा आ जाना चाहिए भैया, एकदम शानदार वाला, समझ रहे हो ना भावनाओं को। चार कह देंगे बिल्कुल, चार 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 चार, four is the right answer for this सवाल, है ना। मैंने बोला जब भी जीरो ऐसा होगा जो नॉन जीरो डिजिट के बीच में आएगा तो वो सिग्निफिकेंट कहलाएगा, सिग्निफिकेंट कहलाएगा। तीसरे नंबर पर जीरो की तो सारी खेल है, यहां पर जीरो ही तो समझना है। अगर जीरो कभी, ठीक है, अरे बिल्कुल बेटा नि-, निखिल कौशिक, मैं तो हंड्रेड मार्क्स की बात ही नहीं कर रहा, हम तो एक सौ अस्सी की बात कर रहे हैं, हम तो एक सौ अस्सी की बातें कर रहे हैं निखिल कौशिक जी, समझ रहे हो। वन एट्टी का टारगेट बना रखा है, बिल्कुल उस टारगेट पर, है ना, मछली की आंख में तीर मान रहा है बिल्कुल बिल्कुल जाकर के, समझे। अब देखो बेटा, अब देखो जीरो की बात करेंगे, अगर जीरो किसी कोई नॉन जीरो डिजिट है और उससे पहले जीरो आ गया, है ना, जैसे मान लो जीरो पॉइंट जीरो पांच लिख दिया, ऐसा लिख दिया कुछ, नॉन जीरो डिजिट यहां पर है, ये रहा, ये नॉन जीरो डिजिट है, है ना, ये नॉन जीरो डिजिट लिखा है, जीरो पॉइंट जीरो पांच लिखा है, ये नॉन जीरो डिजिट है, इससे पहले क्या आ गया, जीरो आ गया, तो सिग्निफिकेंट नहीं है ये बेटा, तो फिर ये सिग्निफिकेंट नहीं होंगे। यानी कि आप क्या लिख सकते हो, zeros, zeros to the left of, to the left of a non zero digit, non zero digit, non zero digit, non zero digit in a number या non zero digit are not significant, significant, तो फिर वो सिग्निफिकेंट नहीं होते मेरे बच्चों। जैसे कि एग्जाम्पल ये लिखा था जीरो पॉइंट जीरो पांच, तो सिग्निफिकेंट फिगर कितने होंगे इसमें बताओ जरा, जल्दी बताओ कितने सिग्निफिकेंट फिगर होंगे भाई। अरे बोलो ना, बोलो रे मेरे लाल, मेरे पीले, हरे, नीले, गुलाबियों, जल्दी से बोलो रे, अरे बोलना हल्के हल्के। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया सुनीति, बिल्कुल चिंता ना करो, बिल्कुल विश्वास को बनाए रखना है और ऐसे ही बढ़ाते जाना विश्वास को, ऐसे ही। जल्दी बता दो सिग्निफिकेंट फिगर कितने आएंगे, है ना। क्वेश्चन दे रखा है बोर्ड के ऊपर, एक, one is the right answer, एक आएगा क्योंकि जीरो तो है इसके अंदर, अगर जीरो दो नॉन जीरो के बीच में आता तो, तो फिर वो सिग्निफिकेंट होता है, और जीरो अगर लेफ्ट साइड में लिख दिया तो फिर वो सिग्निफिकेंट, ठीक है, बेटा इस चैप्टर को चाहे एक लेक्चर और लगे चाहे दस लेक्चर और लगे, जितने भी लेक्चर लगेंगे बिल्कुल डिटेल में पढ़ाने वाला हूं मैं। मैं जल्दबाजी बिल्कुल नहीं करूंगा क्योंकि टाइम मेरे पास भरपूर है। मैंने कंप्लीट टाइम का कैलकुलेशन करके आपकी Chemistry को शुरू किया है, टाइम कैलकुलेशन करके Chemistry को शुरू किया है आप लोगों के लिए, और धमाकेदार तरीके से पढ़ाएंगे, एकदम धमाकेदार तरीके से। अब देखो बेटा, ठीक है, अब देखो जरा, अभी तो हमने क्या देखा, डेसिमल से लेफ्ट साइड, या आपने देखा कि भैया जो कोई नॉन जीरो डिजिट है उससे लेफ्ट साइड में क्या लिखे हैं, जीरो लिखे हैं। अगर तीसरा रूल, तीसरे की बजाय चौथा रूल लिख दो, अगर जीरो किसी नॉन जीरो डिजिट के राइट साइड में आ जाए फिर क्या होगा, ठीक है, बोलो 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 जल्दी से बोलो। If zeros are to the right side of a non zero digit, of a non zero digit and the zeros and and the zeros are present on the right side of decimal, right side of decimal point, of decimal point. अगर देखो क्या लिखा मैंने, अगर किसी नॉन जीरो डिजिट के राइट साइड में क्या लिखा है, जीरो लिखा गया है, और वो जीरो क्या है, डेसिमल के राइट साइड में आती है। वो जीरो कैसे आती है, डेसिमल के राइट साइड में आती है। तो समझ लीजिएगा, तो समझ लीजिएगा क्या हो जाएगा, then, then the zeros are significant. तो उस समय जीरो कैसी हो जाएंगी मेरे बच्चा, सिग्निफिकेंट हो जाएंगे कि ना हो जाएंगे, सिग्निफिकेंट हो जाएंगे कि ना हो जाएंगी, बोलो रे। अरे बोलना हल्के हल्के, कभी इससे बोल दे कभी उनसे बोल दे, हाँ? हम्म। गाने सुन रहे हो सब लोग, मजे आ रहे हैं? चलो एग्जाम्पल देख लो, इसके एग्जाम्पल देख लो बेटा, बेटा एग्जाम्पल देख लो, पांच पॉइंट जीरो जीरो ऐसा लिख दिया मैंने तो सिग्निफिकेंट फिगर इसमें तीन हो जाता है। अगर मैंने लिख दिया two fifty point zero zero तो पांच सिग्निफिकेंट फिगर हो जाएगा बेटा, पांच सिग्निफिकेंट फिगर हो जाएगा बेटा, समझे? अरे बोल तो दो जल्दी से, जल्दी से बोलो ना मेरे बेटा, बोलो ना जल्दी से, बता दो जल्दी से। अगर मैंने लिख दिया मान लो जीरो पॉइंट जीरो दो जीरो जीरो इतना लिख दिया, इसमें सिग्निफिकेंट फिगर बताना जरा कितना होगा, कितना सिग्निफिकेंट फिगर होगा, जल्दी बता दो ना जल्दी से।
बेटा पीडीएफ सेंड कर दिया मैंने, देव ऑलरेडी कल ही सेंड कर दिया था, बताना जरा भाई पीडीएफ मिला कि नहीं मिला? कल क्लास के जस्ट बाद पीडीएफ दिया नहीं दिया मैंने आपको, बताना यार। देव को बताओ कोई, देव कहाँ सो रहा है अभी, जागा नहीं क्या भाई? पीडीएफ मिला था कि नहीं मिला था बता दो, सच में, सच में बता देना। तीन सिग्निफिकेंट फिगर हो जाएंगे, तीन, ये वाले दो जीरो जो हैं ये सिग्निफिकेंट नहीं है और ये वाले सिग्निफिकेंट होंगे, तो तीन significant figure, three significant figure हो जाएगा बेटा। बोलो रे जल्दी से, अरे बोलना हल्के हल्के से, आया मजा, मिला है ना? देखा जीवा देखो कह रहे मिला है, yes sir, yes sir, yes sir, कितने सारे कमेंट दिख रहे हैं। देव आपको पीडीएफ नहीं दिख रही है, मैं मेरे को इतने सारे कमेंट मिले, कमेंट मिल गया था। चलिए भाई चलिए, मिला था, बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया। टेलीग्राम ज्वाइन नहीं कर रखा इसका मतलब देव आपने, है ना? टेलीग्राम पर मिलता है बेटा पीडीएफ। चलो भाई चलो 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 आ जाओ। <clears throat> अब देखो ध्यान से, अगर क्या हो जाए, अगर क्या हो जाए, कोई नंबर है, कोई नॉन जीरो डिजिट है, उसके बाद जीरो आती है, ठीक है, कोई नॉन जीरो डिजिट है उसके बाद जीरो आ जाती है और वो जीरो डेसिमल के राइट साइड में नहीं है, तो उस समय क्या होगा? ठीक है, if zeros are present, are present on the right side of a non-zero digit, then digit and they, they are not on the right side of decimal, right side of decimal point, then they may or may not be significant. उस समय वो सिग्निफिकेंट हो भी सकते हैं, वो सिग्निफिकेंट नहीं भी हो सकते बेटा। ठीक है, टेलीग्राम ज्वाइन कर रखा है तो फिर पीडीएफ मिल जाना चाहिए, दोबारा भेज दूंगा अगर नहीं मिला है तो कोई दिक्कत नहीं है, आज दोबारा सेंड कर देंगे, कोई इशू नहीं है। देख लो जरा ध्यान से, इसका मतलब क्या हो गया, then they may और मे नॉट बी सिग्निफिकेंट, वो सिग्निफिकेंट हो भी सकते हैं, सिग्निफिकेंट नहीं भी हो सकते हैं, सिग्निफिकेंट हो भी सकते हैं, सिग्निफिकेंट नहीं भी हो सकते हैं। जैसे एग्जाम्पल के तौर पर मैं आपको कह दूं भैया क्या कि आप जाओ, आप कौन हो, ये रहे है ना, ये रहे मेरे रामलाल, ये जाओ दुकान पर और तुम ना एक हजार अंडे या एक हजार की जगह तुम लोग लिख लो पांच हजार अंडे, एग लेकर के आ जाओ, पाँच हजार एग लेकर के आ जाओ। अब कुछ लोग बोलेंगे सर सावन का सावन चल रहा है और आप अंडे की बात कर रहे हो, है ना, बात ही तो कर रहे हैं भाई, खा थोड़ी रहे हैं ना, ठीक है, बात ही तो कर रहे हैं, खा थोड़ी रहे हैं, है ना। अब देखो, अब देखो ये जो पाँच हजार अंडे लिखे हैं बेटा, पाँच हजार लिखा है इस तरीके से, इस पाँच हजार को हम कैसे लिख सकते हैं, पाँच गुना दस की पावर तीन। एक तो तरीका ये है, अगर ऐसा लिख दिया गया पांच गुना दस की पावर तीन तो गलत तो नहीं है ये, इतने एग हैं, इतने अंडे हैं, तो सिग्निफिकेंट फिगर हो गया एक। अगर मैं इसको लिख दूं पांच पॉइंट जीरो गुना दस की पावर तीन, अभी भी ये पांच हजार ही है भैया, तो इसकी सिग्निफिकेंट फिगर हो गई दो। अगर मैं इसको लिख दूं पांच पॉइंट जीरो जीरो गुना दस की पावर तीन, तो इसमें इतने अंडे, तो अब इसमें सिग्निफिकेंट फिगर हो गए तीन। पांच पॉइंट जीरो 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 गुना दस की पावर तीन, इतने एग अगर मैंने लिख दिए तो इसमें सिग्निफिकेंट फिगर हो गए चार। देखो वही पांच हजार ही लिखा मैंने और सिग्निफिकेंट फिगर बदलते चले गए बेटा, सिग्निफिकेंट फिगर चेंज होते चले गए बेटा। बोलो चमका कि नहीं चमका? कॉन्सेप्ट चमका, बस लिखने का तरीका बदल दिया। पांच गुना दस की पावर तीन है ना, पांच गुना दस की पावर तीन, उसके बाद लिख दिया मैंने पांच पॉइंट जीरो गुना दस की पावर तीन, पांच पॉइंट जीरो जीरो गुना दस की पावर तीन, पांच पॉइंट जीरो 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 गुना दस की पावर तीन, है ना। इस तरीके से हमने लिख दिया तो भैया क्या हो गया, number of significant figures change होते चले गए। बोलो फटाफट से, मजा आया कि नहीं आया, समझ में आया कि नहीं आया, चमका कि नहीं चमका कॉन्सेप्ट? फटाफट से बोल दो बेटा। बिल्कुल बेसिक कॉन्सेप्ट है, बेसिक कॉन्सेप्ट, बेसिक कॉन्सेप्ट है, फटाफट से बोलो। बहुत बढ़िया, चमका एकदम शानदार तरीके से चमका कि नहीं चमका? शानदार चमका कि हल्का चमका या ज्यादा चमका? चलो चलो चमका तो बहुत बढ़िया। सेशन को एक बार जल्दी से शेयर कर दो, लाइक कर दो फटाफट से। अब आ जाओ, देखो मैथमेटिकल ऑपरेशंस की बात कर लेते हैं, थोड़ी सी थोड़ी सी बातें कर लेते हैं मैथमेटिकल ऑपरेशंस के बारे में। अब मैथमेटिकल ऑपरेशंस में क्या होता है, जनरली तो हम लोग ये समझते हैं मैथमेटिकल ऑपरेशंस के अंदर क्या कि भाई जो भी मैथमेटिकल ऑपरेशंस होंगे, जैसे सबसे पहले मैं बात कर लूं मल्टीप्लिकेशन एंड डिवीजन की, अगर मैं बात कर लूं, क्वेश्चन क्या आता है यहां से, जब भी कभी क्वेश्चन आता है या आया है तो क्वेश्चन कैसा आया है, मल्टीप्लिकेशन या डिवीजन कराया तीन चार नंबर का, और फिर पूछ लिया गया बता दो कि भैया जो फाइनल आंसर निकल के आया उसमें सिग्निफिकेंट फिगर कितने होंगे, फाइनल आंसर में सिग्निफिकेंट फिगर कितने होंगे, ये बात आपसे सवाल पूछ लिया गया, ये बात आपसे पूछा गया, ठीक है। तो आप लोग आंसर किस तरीके से देंगे जरा समझ लो। एक एग्जाम्पल लेता हूं मैं, मैं कहता हूं 13.678 मल्टीप्लाई कर दो 2.9 मल्टीप्लाई कर दो फिर आप, है ना, 9.34 के साथ में कुछ आंसर यहां से आएगा। जब तुम आंसर निकालोगे तो आंसर तुम्हारे पास आएगा बेटा। इसमें सिग्निफिकेंट फिगर कितने हो गए 5, इसमें सिग्निफिकेंट फिगर हो गए 2, इसमें सिग्निफिकेंट फिगर हो गए 3। अब देखो जो फाइनल आंसर आएगा इसमें सिग्निफिकेंट फिगर कितने होंगे, इस बात को कैसे पहचानोगे, कैसे बताओगे, ठीक है। फाइनल आंसर आएगा उसको कुछ ना कुछ राउंड ऑफ करना पड़ेगा, और राउंड ऑफ करके कहां तक राउंड ऑफ करें ये बताना पड़ेगा। अब ये देखो, ये तो आंसर तुम निकाल लोगे, मल्टीप्लाई करना थोड़ी ना सिखाना है, ये तो तुम बालक थोड़ी हो, हैं, बड़े हो गए अब तुम लोग, है ना, इतने बड़े तो हो ही गए कि मल्टीप्लिकेशन कर लोगे। अब जब देखो यहां पर कितने डेसिमल पॉइंट है, 3, यहां पर कितना डेसिमल पॉइंट है, 1 है, यहां पर कितना डेसिमल पॉइंट है, 2। आपको जब आंसर निकालना होगा मल्टीप्लिकेशन और डिवीजन के समय, जब कोई नंबर को मल्टीप्लाई या जब किसी नंबर को डिवाइड कराया जाए, उसमें लास्ट में आंसर में कितने डेसिमल तक सिग्निफिकेंट फिगर देखना है, तो आपको क्या देखना है कि जो 3 नंबर आपने मल्टीप्लाई कर रखे उनमें सबसे कम डेसिमल पॉइंट कितना है, सबसे कम डेसिमल पॉइंट कितना है, उतना ही आपके आंसर में हो जाएगा। Answer will contain, it will contain, it will contain answer या number up to 1 decimal point, एक डेसिमल पॉइंट, एक डेसिमल, लीस्ट डेसिमल पॉइंट तक, ठीक है, ठीक है, बोलो बोलो, लीस्ट डेसिमल पॉइंट तक आंसर हो जाएगा, लीस्ट डेसिमल पॉइंट तक आंसर हो जाएगा। समझ गए तो जल्दी से बोल दो ना, अरे बोलना हल्के हल्के से, अरे बोल काहे को नहीं रहे हो यार, जल्दी से बोलो मेरे बच्चों, मेरे प्यारे लाल पीले हरे नीले गुलाबियों, फटाफट से बोल दो रे। बहुत ही बढ़िया, बहुत मजेदार, जल्दी जल्दी बोलेंगे सब लोग, चमका तो जल्दी बता दो फटाफट से। कहा तक कितना डेसिमल पॉइंट होगा, एक डेसिमल पॉइंट तक। लेकिन यही बात अगर मैं पूछ लेता आपसे, सेकंड तरीके का ऑपरेशन की अगर बात कर लूं मैं, अगर एडिशन और सब्ट्रैक्शन एडिशन एंड सब्सट्रैक्शन की बात कर ले हम लोग, तो क्या होगा, जैसे वही नंबर ले लेता हूं, सपोज दैट 13.678, 2.9, और यहां पर लिया था हमने कितना है, 9.38 लिया था आई थिंक, पता नहीं मुझे, प्लस कर दिया सपोज दैट। अब हमने अब क्या देखना है बेटा, है ना, जब ऐड कर रहे तब क्या देखना है, यहां पर कितने डेसी-, कितने सिग्निफिकेंट फिगर है, 5, यहां पर कितने सिग्निफिकेंट फिगर है, 2, यहां पर कितने हैं, 3, है ना, सिग्निफिकेंट फिगर्स चेंज हुए भैया। अब देखो लीस्ट सिग्निफिकेंट फिगर कितना है, आंसर क्या निकालोगे आप, जब आंसर निकालोगे तो आंसर में नंबर ऑफ सिग्निफिकेंट फिगर्स कितने होंगे, सिग्निफिकेंट फिगर्स कितने हो जाएंगे बेटा, is equals to least number of significant figures, significant figures in the added numbers. जो नंबर ऐड किए गए हैं उनमें से सबसे कम सिग्निफिकेंट फिगर किसमें है, वो आपके आंसर में उतने ही सिग्निफिकेंट फिगर होंगे। जब मल्टीप्लिकेशन डिवीजन था तो सबसे कम डेसिमल पॉइंट देख रहे थे, यहां पर क्या देख रहे हैं, सबसे कम सिग्निफिकेंट फिगर देख रहे हैं हम। बोलो समझ में आया? अरे बोलो चमका, हैशटैग चमका कि नहीं चमका, जल्दी बोलो मेरे बच्चे, फटाफट से बोल दो, शानदार तरीके से बोलो। आया मजा, थोड़ा सा मजा आया। डायमेंशनल एनालिसिस पढ़ना चाहते हो आप लोग? डायमेंशनल एनालिसिस जानना चाहते हो क्या होता है? हैं? डायमेंशनल एनालिसिस का मतलब जानना चाहते हो क्या होता है? बोलो ना, जल्दी बोलो मेरे बच्चों। हैं? कमेंट काहे नहीं कर रहे हो, कमेंट काहे नहीं कर रहे हो, बताओ जल्दी से। हैं? काहे कमेंट नहीं कर रहे हो भाई? चलिए भाई चलिए, बहुत बढ़िया, बहुत अच्छे, बहुत ही मजेदार। चलो आ जाओ, बात करेंगे हम लोग किसके बारे में, डायमेंशनल एनालिसिस। ठीक है, डायमेंशनल एनालिसिस। लेकिन कितने लोग ऐसे हैं जो डायमेंशनल एनालिसिस से पहले एक शानदार शायरी से रूबरू होना चाहेंगे भैया, बताओ जरा, बोलो बोलो, कितने बालक ऐसे हैं, बताना यार, जल्दी बताना यार, कितने बालक ऐसे हैं जो डायमेंशनल एनालिसिस पढ़ने से पहले एक जबरदस्त शायरी से रूबरू होना चाहते हैं? जल्दी जल्दी से ऐसे हाथ उठा दो, जैसे क्लास में नहीं करते थे, हैं, ऑफलाइन क्लास में करते थे ना ऐसे, सर सर जी सुन लो जरा, सुन लो सर जी सुन लो, हैं? चलो एक शानदार शायरी है, जबरदस्त शायरी है और हमारी आपकी सबकी सिचुएशन पर बिल्कुल फिट बैठती है, सुटेबल बैठती है। सुनो जरा ध्यान से, मजेदार शायरी है। वक्त से लड़कर, वक्त से लड़कर जो नसीब बदल ले, वक्त से लड़कर जो नसीब बदल ले, इंसान वही जो अपनी तकदीर बदल ले। वक्त से लड़कर जो नसीब बदल ले, इंसान वही जो अपनी तकदीर बदल ले। कल क्या होगा कभी मत सोचो, कल क्या होगा कभी मत सोचो, क्या पता कल वक्त खुद अपनी तस्वीर बदल ले। क्या पता कल वक्त खुद अपनी तस्वीर बदल ले। तो कल के बारे में नहीं सोचना है, आज जितनी मेहनत, जितना काम, जितनी डेडिकेशन दिखा सकते, कल तो कभी आता ही नहीं भाई। किसने देखा कल? मैंने तो आज तक सुना नहीं किसने कल देखा हो, है ना। मेरी तो ये जितनी भी जिंदगी मैंने जी अभी तक, मैंने तो आज तक किसी के मुंह से ये नहीं सुना मैंने कल देखा, कल वहां मिला था मेरे को, देखा हुआ, देखा था मैंने कल। तो कल के ऊपर डिपेंड नहीं करना है बिल्कुल। कल है संडे, संडे पर डिपेंड नहीं करना है। आज, आज है तो सब कुछ है, आज ही करना है जो भी कुछ करना है, समझ रहे हो? पूरी मेहनत, पूरी लगन करोगे कि नहीं करोगे? पूरी मेहनत करोगे, पूरी जान लगा दोगे इस बार डेडिकेशन के साथ, कंसिस्टेंसी के साथ, आग लगा देंगे बिल्कुल बिल्कुल। एक क्वेश्चन बाहर नहीं जाने दूंगा, एक एक क्वेश्चन दिखाऊंगा कि बेटा देखो क्लास से आया एक एक क्वेश्चन। थोड़ा सा चैप्टर और पढ़ लेते हैं फिर क्वेश्चन। आप लोग सोच रहे होगे सर ने बोला था क्वेश्चन भी कराऊंगा मैं, लेकिन बेटा क्वेश्चन करने लायक पढ़ तो लें तभी तो क्वेश्चन करेंगे ना। अभी थोड़ा सा और पढ़ लेते हैं इस चैप्टर को, फिर जाके क्वेश्चंस वाली जब चीजें इतना पढ़ लेंगे कि क्वेश्चन करने लायक चीजें हम पढ़ चुके होंगे, फिर क्वेश्चंस का सेशन भी शुरू हो जाएगा आप लोगों का। क्वेश्चन वाला सेशन भी धमाकेदार तरीके से शुरू हो जाएगा। देखिएगा डायमेंशनल एनालिसिस की चर्चा हम लोग करना शुरू करेंगे बेटा। अब ये डायमेंशनल एनालिसिस क्या होता है, बहुत ही मजेदार चीज है भाई, ठीक है, ठीक है, ध्यान से समझिएगा मेरे बच्चों। जैसे सपोज that मैं एक एग्जांपल देता हूं, मैं कहता हूं कन्वर्ट कर दो, कन्वर्ट कर दो थ्री डेज इनटू सेकंड्स, तीन दिन को सेकंड में कन्वर्ट कर दो। ये कोई बहुत बड़ा रॉकेट साइंस नहीं है कि कोई कन्वर्ट नहीं कर पाएगा, लेकिन इसका इजी और बेस्ट मेथड क्या हो सकता है वो देखेंगे हम लोग आज। देखिएगा, हमें सबको पता है, इसका जब सॉल्यूशन करने हम बैठेंगे तो हम सब लोग जानते हैं कि one day is equals to twenty four hour होता है बेटा, चौबीस घंटे होते हैं। कोई नहीं जानता हो तो जान लो भैया, है ना, जान लेना। फिर ये भी जानते हैं हम लोग एक घंटे में साठ मिनट भी होती है भैया, है ना। और कोई महान पुरुष स्त्री कोई महानुभाव ना जानता हो तो जान लेना भैया इसको भी। फिर हमें एक मिनट के अंदर साठ सेकंड होते हैं, ये भी जानते हैं हम लोग।
है ना। अच्छा, बहुत बढ़िया बात है ये तो, तो बड़ी सुंदर बात है यार। अब हमें थ्री डेज को कन्वर्ट करना है सेकंड्स के अंदर। अब देखो थ्री डेज लिखे हैं, थ्री डेज बराबर थ्री डेज इंटू वन, अगर एक से मल्टीप्लाई कर दूंगा तब भी तो तीन दिन ही रहेंगे ये, या कुछ बदल जाएगा, या फिर पांच दिन हो जाएंगे, तीन दिन ही रहेंगे ना एक से मल्टीप्लाई करने पर भी। अब एक से मल्टीप्लाई मैंने किया, अगर मैं इसको ऐसा लिख दूं, इसको ऐसा लिख देता हूं, डे को इधर ले लूं, one is equals to twenty four hour upon one day, इस तरीके से कर दूं तो एक आ गया, एक की वैल्यू ये निकल के आ गई कि नहीं आ गई। इस एक की वैल्यू को मैं यहां पर पुट कर दूं three days into twenty four hour upon one day लिख दूं क्या ना लिख दूं बेटा? जी लिख सकता हूं मैं, बिल्कुल लिख सकता हूं, हर बच्चा कैलकुलेट कर सकता है इसको, अपने आप तरीके से भी कर सकता है, लेकिन ये सिंपल तरीका जान रहे हैं हम लोग। फिर हम इसको फिर से वन से मल्टीप्लाई कर सकते हैं। अब उस वन की वैल्यू क्या लिख सकते हैं, उस वन की वैल्यू हो सकती है एक बराबर साठ मिनट अपॉन में एक आर, वन आवर है ना, साठ मिनट बटे में वन आवर। फिर एक से मल्टीप्लाई फिर करेंगे, उस एक की वैल्यू क्या हो जाएगी, साठ सेकंड अपॉन में वन मिनट हो जाएगा, साठ सेकंड अपॉन में वन मिनट हो जाएगा बेटा। मिनट से देखो मिनट उड़ गया, मिनट से मिनट उड़ गया, आर से आर उड़ गया, डे से डे उड़ गया, आंसर किसमें आ गया, सेकंड में आ गया। आंसर क्या आ गया, तीन गुना चौबीस गुना साठ गुना साठ सेकंड्स। ये आंसर आया सबका या नहीं आया? बोलो। इजी तरीका था बिल्कुल। इसमें यह है कि कभी भी कैलकुलेशन में गलती नहीं हो सकती, इसमें कभी भी गलती नहीं हो सकती, यूनिट को कन्वर्ट करने में गलती नहीं हो सकती, किसी भी तरीके से गलती का चांस खत्म हो जाता है यहाँ पर। बोलो समझ में आया तो जल्दी बता दो फटाफट से, क्लियर हुआ चमका तो जल्दी बता दो। बिल्कुल बेस्ट तरीका है, इसी को डायमेंशनल एनालिसिस कहते हैं। This is defined as dimensional analysis. और इसमें अगर कोई नंबर, कोई डिजिट या कोई यूनिट ऐसे कट नहीं रही है ऊपर नीचे, इसका मतलब गलत लिख दिया हमने। अगर हमने कोई भी ऐसे इस तरीके से डायमेंशनल एनालिसिस किया और अगर यूनिट्स कैंसिल आउट नहीं हो रही है, यूनिट्स अगर कैंसिल आउट नहीं हुई तो समझ लीजिएगा वो गलत कर दिया हमने, वो हमने एक मिस्टेक कर दिया उसके अंदर, पक्का डेफिनेटली एक मिस्टेक कर दी हमने। बोलो बोलो जल्दी बोलो फटाफट से। अगर कोई मुझे बताइएगा जल्दी से, अगर कोई मुझे बता दे एक सवाल, एक सवाल जो बहुत ही बेहतरीन सा सवाल है, बहुत ही बेहतरीन सा सवाल है, आपसे सवाल पूछ लिया गया, क्या क्वेश्चन दिया गया बहुत ही बेहतरीन सा, how many inches are there in, how many, how many inches are there in 3 kilometre? 3 kilometre में कितने इंच होते हैं भैया, ये बताना है हमें, कितने इंच होते हैं बताओ, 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 कैसे बताओगे, कैसे सोल्व करोगे इस क्वेश्चन को? इतना इजी लग रहा है, इजी लग रहा है, मजा आ रहा है, आनंद ले पा रहे हो आप लोग, फील कर पा रहे हो इसको, कॉन्सेप्ट को फील कर पा रहे हो कि ना कर पा रहे हो, बताओ। Chemistry को फील करना है बिल्कुल है। चलिए भाई, चलिए चलिए चलिए, जल्दी बताओ। अब देखो, अब आप बोलोगे सर इस क्वेश्चन में कुछ चीजें गिवन है। गिवन क्या क्या है, यहां पर दे रखा है 1 किलोमीटर बराबर 1000 मीटर के होता है बेटा, है ना। इस क्वेश्चन के अंदर दे रखा है 1 किलोमीटर बराबर 1000 मीटर होता है। फिर 1 मीटर बराबर 1.094 वाईडी का मतलब यार्ड के बराबर होता है बेटा, ठीक है, वाईडी का मतलब यार्ड के बराबर होता है। और एक यार्ड, एक यार्ड बराबर होता है 36 इंच के बराबर, इंचेस के बराबर। अब तो कर दोगे कि नहीं? ठीक है, अभी Chemistry आई का है, हैं? अभी तो Chemistry आई ही कहाँ है, अब तो बेसिक बातें चल रही हैं, है ना। अभी तो वो है बचपन में जैसे पहले ए बी सी डी सिखाया गया, A for apple, B for ball, है, इस तरीके से, फिर सेंटेंस, फिर वर्ड सिखाए, फिर सेंटेंस पर आए, ऐसे करते करते अभी तो वही ए बी सी डी चल रही है। अभी तो धीरे धीरे वर्ड बनाएंगे, फिर सेंटेंस बनाएंगे, फिर उसका ट्रांसलेशन करेंगे और पूरी Chemistry को चमका डालेंगे। बहुत बढ़िया, ओहो फटाफट कर भी दिया काफी सारे बच्चों ने तो, हैं। अरे काफी सारे बालक काफी खतरनाक तरीके से कर दिया है बालकों ने, देखो जरा। अरे 3 किलोमीटर को कन्वर्ट करना है किसके अंदर, इंचेस के अंदर। क्या मुश्किल है क्या ये चीज यार? 3 किलोमीटर इसको 1 से मल्टीप्लाई करोगे, 1 से मतलब 1000 मीटर बटा में 1 किलोमीटर, है ना। इसको गुना करोगे 1 से फिर से, तो इसको कैसे कर दो, 1.094 यार्ड अपॉन 1 मीटर, है ना। फिर से गुना करोगे 1 से तो 1 की वैल्यू क्या हो जाएगी, 36 इंचेस, 36 इंचेस अपॉन 1 यार्ड, 1 यार्ड। देखो बेटा मीटर से ये मीटर उड़ गया, है ना, किलोमीटर से ये किलोमीटर उड़ गया, यार्ड से ये यार्ड भी उड़ गया, बचा क्या आंसर, बचा क्या आंसर, इंचेस के अंदर बचा कि नहीं बचा? इंचेस के अंदर जो आंसर बचा वही तो हमारा आंसर है। 3 into one thousand into one point zero nine four into thirty six, इतने इंचेस तुम्हारा उत्तर आ जाएगा, आंसर आ जाएगा। और तुम भावनाओं में बह मत जाना, बस भावनाओं को समझ लेना।
नहीं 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 नहीं, अरे टेंशन मत लो सुनीति बेटा, थर्मोडायनेमिक्स पूछो। जिन बच्चों ने थर्मोडायनेमिक्स मेरे साथ पढ़ा था उनको थर्मोडायनेमिक्स कैसा आता है अभी पूछो जरा। फील, फील करते हैं हम लोग, कॉन्सेप्ट को फील करते हैं। पूछो जरा, बताओ जिन बच्चों ने मेरे साथ पहले थर्मोडायनेमिक्स या इक्विलिब्रियम पढ़ा है, बताओ चमका था कि नहीं चमका था? इस बार और जोश के साथ, और मजेदार, और बेहतरीन एग्जाम्पल्स, और बेहतरीन क्वेश्चंस के साथ चमकाऊँगा। और बोलो तुम लोग। आज तो मेरा थोड़ा गला ऐसा खराब हो रखा है, बार बार पानी पीना पड़ रहा है। बोलो बोलो फटाफट बोलो, जल्दी बोलो। एक क्वेश्चन और करोगे क्या इस पर? एक क्वेश्चन और कर दोगे क्या इस पर? जल्दी बता दो, जल्दी बल-, बताओ फटाफट से, जल्दी बोलो बेटा। चलिए चलिए, बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया सुनीति, शाबाश। एक सवाल कहता है भैया, क्या एक सवाल है बहुत शानदार सा, बहुत प्यारा सा सवाल दे रहा है ये, ठीक है। क्वेश्चन कहता है क्या, what is the mass of an aluminium block, what is the mass of an aluminium block, एक एल्यूमिनियम ब्लॉक का मास कितना होगा, ठीक है। Whose dimensions, whose dimensions are, जिसकी डायमेंशन दे रखी है 2.0 इंच इंटू 3.0 इंच, I N का मतलब इंच है भैया ये, है ना, 4.0 इंच, है ना, और डेंसिटी दे रखी है, and whose density is, density is 2.7 gram पर सेंटीमीटर क्यूब, है ना। और एक चीज और दे रखी है बेटा, गिवन क्या है, गिवन में कहता है कि भैया एक इंच बराबर 2.54 सेंटीमीटर के होता है, लगभग 2.5 सेंटीमीटर के बराबर होता है, है ना। देखा होगा टेलर वगैरह जो होते हैं ना, वो इंच, इंच वाला मीट, अ, रखते हैं मीटर, ठीक है, इंच वाला मीटर रखते हैं, वो जो, अ, इंच वाला जो होता है उनके पास मेजरिंग, ठीक है। बताइए जल्दी से, मेजरमेंट जो है इंचेस वाला होता है उनके पास।
इसका आंसर बता दो फटाफट से, बस कुछ नहीं करना, आंसर बड़ा इजी है, क्वेश्चन बड़ा इजी है, मजेदार क्वेश्चन है, सिंपल क्वेश्चन है, कुछ करना तो है ही नहीं, हाथ पे हाथ रख के बैठोगे तो भी आंसर निकल जाएगा इसे, है ना। देखो सबसे पहले what is the mass of an aluminium block. Aluminium block का मास बताना है। डेंसिटी बराबर क्या होता है, मास अपॉन में वॉल्यूम होता है, है ना। मास निकालना है तो डेंसिटी इनटू में वॉल्यूम करना पड़ेगा कि नहीं पड़ना पड़ेगा? बिल्कुल करना पड़ेगा। तो भैया वॉल्यूम निकालो ना सबसे पहले, सॉल्यूशन कैसे करोगे? वॉल्यूम निकलेगा, वॉल्यूम कितना निकला, वॉल्यूम क्या आ जाएगा, यहां से आ जाएगा दो गुना तीन गुना चार, चार तीन बारह और दूनी चौबीस, ट्वेंटी फोर इंचेस का क्यूब आ जाएगा, इंचेस क्यूब आ जाएगा, है ना। इंच का क्यूब आ जाएगा कि नहीं आ जाएगा, बोलो जल्दी से। अब देखो एक इंच में इतने कितने, two point five three five, two point five four centimetre होता है, है ना। तो 24 इंच का, इंचेस का क्यूब हो गया, तो यहां पर क्या कर दोगे, 2.54 सेंटीमीटर अपॉन 1 इंच हो जाएगा, इंटू 2.54 सेंटीमीटर अपॉन में 1 इंच हो जाएगा, है ना, इंटू 2.54 सेंटीमीटर इन अपॉन 1 इंच हो जाएगा बेटा। ऐसे कर दोगे कि ना कर दोगे? जैसे ही कर दोगे inch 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 cube से कट गया, सेंटीमीटर क्यूब में आंसर आएगा 24 into two point five four into two point five four into two point five four centimetre cube में क्या आ जाएगा, आंसर आ जाएगा। और डेंसिटी दे रखी है हमें, मास निकालना है, डेंसिटी 2.7 ग्राम अपॉन सेंटीमीटर क्यूब में दे रखी है, और जब इसको मल्टीप्लाई कर दोगे इसके साथ में तो सेंटीमीटर क्यूब से सेंटीमीटर क्यूब कट जाएगा, आंसर किसमें आएगा, ग्राम में आ जाएगा कि नहीं आ जाएगा, ग्राम में आ जाएगा कि नहीं आ जाएगा आंसर, बोलो जल्दी से। बिल्कुल बेसिक क्वेश्चन, बेसिक आइडिया के साथ, बेसिक कॉन्सेप्ट्स का बेसिक क्वेश्चन, बोलो समझ में आया तो जल्दी बोलो, चमका तो फटाफट बोलो मेरे बच्चा, फटाफट बोलो जल्दी से, बोलो बेसिक तरीके से समझ में आया कि नहीं आया, जल्दी बोलो। कल हम पढ़ेंगे लॉज ऑफ केमिकल कॉम्बिनेशन, कल हम पढ़ने वाले हैं लॉज ऑफ केमिकल कॉम्बिनेशन मेरे बच्चों, लॉज ऑफ केमिकल कॉम्बिनेशन। आज हमने तीन चार बेसिक कॉन्सेप्ट्स पढ़े, जैसे कि हमने एक्यूरेसी प्रिसीजन पढ़ लिया, सिग्निफिकेंट फिगर पढ़ लिया, फिर सिग्निफिकेंट फिगर में मैथमेटिकल ऑपरेशंस पढ़ लिया, उसके बाद हमने पढ़ लिया क्या, डायमेंशनल एनालिसिस। डायमेंशनल एनालिसिस जहां तक मैं जानता हूं, जहां तक मैं जानता हूं या जहां तक मेरा एक्सपीरियंस बोलता है, डायमेंशनल एनालिसिस ज्यादातर बच्चे उसको छोड़ देते हैं, अरे यार क्या है, क्या पढ़ना है इसको। लेकिन कई बार क्वेश्चंस वहां पर आ जाते हैं ऐसे कि बच्चा फिर उलझ जाता है। जैसे ये क्वेश्चन था, थोड़ा सा ट्रिकी था, हल्का सा ट्रिकी, मतलब बहुत ज्यादा मुश्किल नहीं था लेकिन ट्रिकी था ये, बिल्कुल छोटा सा ट्रिक लगाना था, दिमाग थोड़ा सा लगाना था कि डेंसिटी उसने दे रखी है, पहले वॉल्यूम निकालो फिर उसको डेंसिटी के फॉर्मूला में डालो। तो क्योंकि उस जो वॉल्यूम निकल रहा था उस वॉल्यूम को पहले इंचेस से सेंटीमीटर में चेंज करना पड़ रहा था।
Okay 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 okay, topic wise DPP तभी शेयर करेंगे ना बेटा जब टॉपिक वाइज डीपीपी प्रेजेंट होती होगी, है ना। इसका मतलब मैंने आपको अभी जस्ट थोड़ी देर पहले बोला कि बेटा क्वेश्चन प्रैक्टिस हम जब शुरू करेंगे जब चैप्टर इतना पढ़ चुके होंगे कि क्वेश्चन बनने लायक पढ़ चुके होंगे। अभी बेसिक बेसिक चीजें हैं, जितने भी क्वेश्चंस बन सकते हैं अभी, जिस टाइप के भी क्वेश्चंस बन सकते हैं वो सब मैं आपको करा रहा हूं। फिर भी मैं कोशिश करूंगा कि जो भी बेस्ट क्वेश्चन, जो भी बेस्ट चीजें आपको प्रोवाइड की जा सके वो आपको मिल जाएंगी टेलीग्राम पर। टेलीग्राम पर कहां पर मिलेगी आपको? इस telegram channel पर मिलेगी सारी की सारी चीजें। Chemistry with T dot M E chemistry with Sunil Yadav को फॉलो कर लीजिएगा, या फिर आप डायरेक्टली सर्च करिएगा Singham ki Sena, Singham ki Sena सर्च करिएगा, वहां पर आपको डायरेक्टली क्या मिल जाएगा, टेलीग्राम मिल जाएगा और उसको आप ज्वाइन कर लीजिएगा। यहीं पर आपको सारे के सारे इंपॉर्टेंट अपडेट्स, अपडेट्स आपको मिलेंगे यहां पर सारे के सारे, है ना। डीपीपी यहीं पर मिलेगी आपको, है ना, पीडीएफ आपको यहीं पर मिलेगी बेटा। उसके अलावा आपको टारगेट भी यहीं पर दिए जाएंगे बेटा, टारगेट्स भी यहीं पर मिलेंगे। ये सारी बेहतरीन सी चीजें जो आपके एग्जाम के लिए, आपकी तैयारी के लिए, ठीक है, आपकी तैयारी के लिए जो भी चीजें जरूरी हैं वो सब इस टेलीग्राम पर आपको अवेलेबल कराई जाएंगी, मिलेंगी। और जैसे जैसे आगे बढ़ते चलेंगे, जैसे जैसे थोड़ा थोड़ा सिलेबस आगे कवर करेंगे, क्वेश्चन प्रैक्टिस ज्यादा कर देंगे, क्वेश्चन प्रैक्टिस को बढ़ाने लगेंगे हम लोग। पहले अभी जैसे इस चैप्टर में जितना आगे बढ़ेंगे इसके क्वेश्चन प्रैक्टिस करेंगे, फिर आगे मान लो एक और चैप्टर पढ़ लेंगे, दो चैप्टर के मिक्स क्वेश्चन प्रैक्टिस, फिर मैराथन लगाएंगे, एक एक घंटे, डेढ़ डेढ़ घंटे, दो दो घंटे के क्वेश्चन प्रैक्टिस का सेशन लगाएंगे। ऐसे मजेदार तरीके से हम लोग चीजों को, मतलब हर चैप्टर के, मैं कहता हूं कि हर चैप्टर से हमें सौ सवाल करने हैं और वो सौ सवाल तो मैं ही करा के दूंगा आपको। आप अपनी साइड से भी सौ क्वेश्चन करिएगा, जहां से भी, जिस भी बुक से, जैसे भी अच्छे, इजी, मुश्किल, जैसे भी मिल जाए लगा डालो सबको। सौ क्वेश्चन मैं करा के दूंगा हर चैप्टर के, सौ क्वेश्चन आप करेंगे। दो सौ क्वेश्चन अगर हर चैप्टर के आपने कर लिए तो कोई रोकने वाला नहीं है आपको। मैं कह रहा हूं नीट एग्जाम में तो आपको कोई रोक दे तो गारंटी है बात, बोलो, एकदम शानदार तरीके से, एकदम मजेदार तरीके से। आप लोग इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं और फेसबुक पर भी फॉलो कर सकते हैं, है ना। यहां पर इस टेलीग्राम पर आप डायरेक्टली मैसेज कर सकते हैं, जिसमें भी आपको जो भी समस्या परेशानी है उनके बारे में हम बात कर सकते हैं। टेलीग्राम कॉल के थ्रू भी कनेक्ट करके बात कर सकते हैं, है ना। जैसा भी टाइम मिलेगा, जिस भी तरीके से मिलेगी चीजें, वो सब चीजें आपको प्रोवाइड कर दी जाएगी। अगर ऐसे अमेजिंग सेशंस आप लोग चाहते हो कि इसी तरीके से सेशन अमेजिंग तरीके से आपको मिलते रहे और आपको ऐसे लाइव लेक्चर्स मिलते रहे, ऐसे अमेजिंग लेक्चर्स, डिटेल्ड chemistry अगर पढ़ना चाहते हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, क्योंकि चैनल सब्सक्राइब करने के बाद ही आपको नोटिफिकेशन सारी चीजें मिल पाएंगी। अदरवाइज क्लासेस होती रहेंगी और कानों कान खबर भी नहीं होगी भैया, पता भी नहीं लग पाएगा कि कब क्लास हो गई और खत्म भी हो गई क्लास, है ना। ऐसे अमेजिंग लेक्चर्स आप लोग देखते रहिएगा और सेशन को, आज के इस सेशन को लाइक और शेयर करना भूल मत जाना भाई, है ना। लाइक करना, शेयर करना और कमेंट करके जरूर बताना सेशन कैसा लगा। आपका एक कमेंट, आपका कुछ नहीं जाता उस एक कमेंट से, लेकिन हमें बहुत ज्यादा मोटिवेशन मिलता है उस एक कमेंट से कि हाँ, जो मेहनत आपके लिए की जा रही है, जो काम आपके लिए किया जा रहा है, जो आपके उस मंजिल तक पहुंचने के डायरेक्शन में जो काम किया जा रहा है, उसका कुछ रिजल्ट आ रहा है। मेरे प्यारे बच्चों को, मेरे लाल पीले हरे नीले गुलाबियों को कुछ बेहतरीन चीजें मिल रही हैं। हम जो एफर्ट्स डाल रहे हैं वो एफर्ट्स सही डायरेक्शन में जा रहे हैं, बस उतना सा ही अपने को चाहिए। वो उसी से अपने को बहुत मोटिवेशन, बहुत ही ज्यादा सांत्वना और बहुत डबल डेडिकेशन मिल जाती है, है ना। इसी के साथ एक बेहतरीन, ठीक है, एक बेहतरीन शायरी हो जाए क्या? बोलो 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 जल्दी से, शानदार तरीके से बोल दो। मंजिल उन्हीं को मिलती है जो शायरी मैं आप लोगों को यहां पर शायरी बताता हूं ना, शायरी सुनाता हूं, उन हर शायरी को आप अपनी लाइफ से, अपनी मंजिल से, अपने टारगेट से, अपनी प्रेजेंट लाइफ से कनेक्ट कर सकते हो। मैं तो कनेक्ट करता हूं हमेशा अपनी लाइफ से, ठीक है। समझे मेरी बात को? समझे मेरी बात को? तो बेटा जो भी बच्चे ऐसा है, देखो आप लोगों का, आप लोग, मैं ये नहीं कह रहा आप बहुत बड़ा काम अलग से कर दो मेरे लिए या आप मेरी बहुत बड़ी हेल्प कर दो, लेकिन मैं एक बात मानता हूं कि आप इतनी हेल्प तो कर ही सकते हो, मेरी मत करो यार। जो बच्चे ऐसे हैं जो बहुत महंगी कोचिंग की फीस नहीं दे सकते हैं बेचारे, जिनके बस की बात नहीं है, जिनके पेरेंट्स की उतनी फाइनेंशियल सिचुएशन अच्छी नहीं है कि वो बहुत महंगी कोचिंग की फीस दे करके और तैयारी कर सकें, और उसी वजह से हर साल बहुत सारे बच्चे ऐसे हैं जो तैयारी की वजह से सेलेक्ट नहीं हो पाते बेचारे, पीछे पहले से गरीब थी, परिवार गरीब है और गरीब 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 होता चला जाता है, क्योंकि बच्चा बिना कोच, कोचिंग के अभाव में, भाई बच, कुछ बच्चे ऐसे कोचिंग ले रहे हैं, कुछ ऐसे बेचारे कोचिंग नहीं ले पा रहे, तो कोचिंग वाला जो है उसको सीधी सी बात है कुछ बेनिफिट मिल रहा होगा। और आज के टाइम में मोबाइल और इंटरनेट का जमाना है, तो हर किसी के घर में मोबाइल इंटरनेट तो है ही है, ठीक है। तो बेटा आप सिंपल सी एक बात जरूर, एक छोटा सा काम किया करो, है ना, वही चीज कि आप लोग डेली का सेशन, कम से कम डेली का सेशन कम से कम 4 से 5 लोगों तक शेयर करने की कोशिश किया करो। 4-5 लोगों की, मैं ज्यादा नहीं कर रहा हूं, 4-5 लोगों को शेयर करो बस। आप 4 से 5 लोगों को आप अपनी तरफ से अपनी ड्यूटी मान लो इसको, बस इतना सा काम आपका है, ये आप कर सकते हो। और ये कोई बड़ा काम नहीं आप लोगों के लिए, सिर्फ 10 सेकंड्स लगते हैं इस काम में। 10 सेकंड्स के अंदर आप बिल्कुल इसको शेयर कर सकते हो और किसी की जिंदगी बदल सकते हो आप।
और वो जिंदगी जब बदलेगी, वो, वो इंसान की जब जिंदगी बदलेगी तो आपको कितनी दुआएं मिलेंगी, कितना आपको वो प्रे कर रहे होंगे कि वाह भाई किसी ने शेयर किया, उस बंदे ने शेयर किया मुझे और आज मैं सेलेक्ट हो गया, आज मेरा सिलेक्शन हो गया, आज मेरे इतने मार्क्स आ गए, तो आपको कितनी दुआएं मिलेंगी। ये चीज आप अभी शायद से ना सोच पा रहे हो, लेकिन जब दुआएं मिलेंगी, जब आपके बारे में मार्केट में बोला जाएगा, आपके घर परिवार पर अड़ोस पड़ोस में बोला जाएगा कि यार ये बंदा बहुत सही है, बहुत अच्छा है, तो आप अलग ही लेवल का कॉन्फिडेंस फील करेंगे अपने आप में। क्योंकि परिवार में भी एक कॉन्फिडेंस लेवल होता है ना, परिवार में भी एक रिस्पेक्ट होती है इंसान की। तो वो चीज आप लोग बस एक छोटा सा काम करना है, आपको सेशन को 4 से 5 लोगों को डेली शेयर करना है, जो भी सेशन आप लोगों को मैं शेयर करता हूं, ठीक है, उसको शेयर जरूर करना है। अब ध्यान से एक मंजिल, एक मंजिल के ऊपर एक शानदार शायरी है, शानदार शायरी को जरूर सुन लेना बेटा। मंजिल उन्हीं को मिलती है जिनके सपनों में जान होती है, मंजिल उन्हीं को मिलती है जिनके सपनों में जान होती है। पंखों, पंख तो यूं ही फड़फड़ाते हैं, पंख तो यूं ही फड़फड़ाते हैं, हौसलों से उड़ान होती है। पंख तो यूं ही फड़फड़ाते हैं, हौसलों से उड़ान होती है। आप लोगों ने देखा होगा जब मेले वगैरह में जाते हैं तो एक बड़े वाला ऐसा झूला लगा होता है, इस तरीके का झूला होता है, ऐसा घूमता रहता है, घूमता रहता है ना। अब भैया वो खुला तो सबके लिए है, हर कोई इंसान के लिए खुला है, पैसे दो, अपना टिकट लो, जाके बैठ जाओ और घूम लो, उसमें आराम से एंजॉय कर लो। लेकिन क्या है भैया, वो झूला तो सबके पास है, पैसे, पैसे सबके पास है, पैसे देंगे 10 20 50 100 रुपए जो लगते होंगे उसके दे और अपना झूले में जाकर के बैठ सकता है। और कई बार हम लोग ऐसे फन फूड विलेज होते हैं, बहुत सारे ऐसे, अ, अम्यूजमेंट पार्क्स होते हैं, वहां पर जाते हैं तो वहां पर वो एक टिकट में सब कुछ फ्री होता है अंदर का। लेकिन बात क्या है, अंदर हौसला किसके अंदर है, उस झूले के अंदर बैठने का। शरीर यहां से, यहां से दिल गवाही किसका दे रहा है कि उस झूले में बैठ जाऊं, क्योंकि डर लगता है उसके अंदर बैठने में। बात वो है, यानी पंख तो सिर्फ फड़फड़ाते हैं, उड़ान तो हौसलों से होती है बच्चा। तो वो उड़ान के लिए जो हौसले हैं वही बनाने हमें, और उसके लिए लगातार डेडिकेशन, कंसिस्टेंसी के साथ मेहनत करनी है और ऐसे ही बने रहना है, जुड़े रहना है। ऐसे अमेजिंग लेक्चर्स के लिए सेशन को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा और आज के सेशन के बारे में जरूर बताइएगा कमेंट करके कि कैसा लगा। मिलते हैं आपसे ऐसे अमेजिंग लेक्चर्स के साथ। Thank you, bye bye, take care, जय हिंद, नमस्कार।